Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत woolen blause लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, इस woolen blause को आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है। तो इस पर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे फ्रेंड्स कि इसका फुल मेज़रमेंट आप लोग को बताया जाए चौंतीस से छत्तीस नंबर के लिए। तो इसको मैंने देखिए बत्तीस नंबर के लिए बनाया था। तो काफ़ी यूनिक सी ये डिज़ाइन है, बिल्कुल सिंपल है, बैक साइड बिल्कुल सिंपल है। फ्रंट साइड मैंने यहाँ पे कुछ मोती का वर्क किया हुआ है, बिल्कुल सिंपल ही बनाया था फ्रेंड्स। बस यहाँ पे हमने ये मोती का वर्क कर दिया है और ये ऊन से ही मैंने यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी की है। देखिए, तो इसको मैंने वाइट और ब्लैक कलर में बनाया है और यहाँ पे डार्क पिंक कलर यूज किया है। तो चलिए इसका मेज़रमेंट सीखते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोग को इसके बॉर्डर के बारे में बताऊंगी। तो इसका बॉर्डर जो है ये यहाँ से बनता है, यहाँ से स्टार्ट होता है। तो इसको मैंने यहाँ से बीस फंदों में बनाया है और ये यहाँ से स्टार्ट होता है, देखिए यहाँ से। तो ये ऐसे लंबाई में बॉर्डर बना है, ना कि ऐसे बना है। तो अगर आप इसको और चौड़ा रख सकते हैं फ्रेंड्स, तो तीस फंदे का बनाएंगे तो पूरा ये पेट तक आएगा। और इसकी लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ऐसे, जैसे आप ब्लाउज पहनते हैं फ्रेंड्स, तो अगर आपके पास इंची टेप हो, सबसे अच्छा मेजरमेंट करने का तरीका इंची टेप से आप माप के फिर इसको बनाएं। तो इस टाइम मेरे पास इंची टेप है नहीं, नहीं तो मैं पूरा मेज़रमेंट इंची टेप से ही बता देती। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने ये बॉर्डर बनाने के बाद दो बॉर्डर बनाया था, एक पीछे की साइड और एक आगे की साइड। तो देखिए दो बॉर्डर मैंने बनाए, पूरा एक साथ नहीं बनाए हैं, अलग अलग मैंने दो बॉर्डर बनाए हैं। तो यहाँ पे आप लोग को डिज़ाइन से ही मैं समझा देती हूँ कि कितनी डिज़ाइन मैंने पीछे की, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डिज़ाइन मैंने बत्तीस नंबर का मैं ये मेज़रमेंट बता रही हूँ। पाँच डिज़ाइन चौंतीस से छत्तीस नंबर के लिए छः डिज़ाइन ये बनेगा ब्लैक वाला, और ऐसे ही मैंने ये फ्रंट साइड भी बनाया है। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे मैंने फंदे उठाए हैं। तो बत्तीस नंबर के लिए मैंने यहाँ पे पचासी फंदे उठाए थे, पाँच फंदे मैंने बाद में बढ़ाया था, टोटल नब्बे फंदे। चौंतीस और छत्तीस नंबर के लिए आपने यहाँ पे पचासी फंदे उठाने हैं और प्लस यहाँ पे पचासी, अस्सी, पचासी, पचासी फंदे आप, सॉरी, आपने चौंतीस से छत्तीस नंबर के लिए नब्बे फंदे उठाने हैं, पाँच फंदे आपने दूसरी रो में बढ़ाने, दूसरी सिलाई में बढ़ाने। टोटल हमारे यहाँ पे हंड्रेड फंदे हो जाएंगे। टोटल हमारे नब्बे फंदे आप उठाएंगे, सॉरी नब्बे फंदे आप उठाएंगे तो नाइन्टी फाइव, फाइव फंदे आप बढ़ाएंगे तो नाइन्टी फाइव हो जाएगा। उसके बाद आपने ये देखिए नाइन्टी फाइव फंदे बनाने की, और इस ब्लाउज का लिंक मैं दे दूंगी, फिर आप लोग बनाने का तरीका समझ जाइएगा। और जिस तरीके से मैं बता रही हूँ चौंतीस और छत्तीस नंबर का मेजरमेंट, वैसे आप समझ जाइएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे चौंतीस और छत्तीस नंबर के लिए आपने नाइन्टी फाइव यानी पंचानवे फंदे लेने के बाद फ्रेंड्स फिर आपने इसको 10 से 12 इंच लंबाई इसकी बढ़ानी है 10 से 12 इंच। ये मैं बता रही हूँ 10 से 12 इंच सिंपल आपने बना लेना है, सिंपल बिल्कुल। यहाँ से फंदे उठाने के बाद 10 से 12 इंच सिंपल। उसके बाद यहाँ पे हमने मुड्ढे की कटिंग की है। तो मुड्ढे की कटिंग हम कैसे करते हैं, चा पाँच तीन दो एक से, पाँच तीन दो एक मुड्ढे की कटिंग कर, मुड्ढे की कटिंग हमने यहाँ से की है। उसके बाद मुड्ढे की कटिंग और ये गोल गोलाई की, इसकी यानी गले की, गोल गले की साथ में ही होता है। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे मुड्ढे की कटिंग की, उसके बाद गोल गले की भी कटिंग साथ में ही कर दी। उसके बाद गोल गले की कटिंग करते हुए फ्रेंड्स हमने इसको यहाँ से देखिए गोल गले के पहले दस फंदे घटाया, उसके बाद दो दो एक दो का एक दो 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 करते हुए लास्ट तक हम गए। ऐसे बैक साइड भी हमने घटा लिए सेम एक ही जैसा। उसके बाद देखिए हम यहाँ से फंदे उठा के बनाए हैं, ये वाला चीज़, ये वाले फंदे हम यहाँ से उठाए हैं दोनों साइड से, साठ फंदे या अस्सी फंदे हमने उठाया है। तो आप यहाँ पे पचासी भी उठा सकते हैं, चौंतीस और बत्तीस नंबर के लिए नब्बे फंदे भी उठा सकते हैं, या तो साठ साठ पैंसठ फंदे, सत्तर फंदे आप कर लीजिएगा, सही रहेगा चौंतीस और छत्तीस नंबर के लिए। उसके बाद देखिए ये वाला हमने ऐसे ही फंदे उठा के बनाया है। फंदे उठाने के बाद, बनाने के बाद चौंतीस नंबर के लिए मैं बता रही हूँ, फंदे उठाने के बाद हम यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे बनाए हैं, बढ़ाते हैं। तो यहीं पे आपने दो से पाँच फंदे बढ़ा लेने हैं इस जगह पे। अगर हमने यहाँ पे दस पे बढ़ाया तो आपने पंद्रह फंदे यहाँ पे बढ़ाने हैं। तो उसका सब मेज़रमेंट का मैं मेज़रमेंट सॉरी ब्लाउज का लिंक दे दूँगी, तो आप अच्छे से समझ जाइएगा। बस फंदे का आपका यहीं पे इशू रहता है, इस चीज़ को आप लोग समझ जाइए। ये बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ पे मैंने एक दो तीन पाँच ब्लैक कलर रखा है, तो आप जो भी कलर रखेंगे उसको छः या सात कर लें। बहुत लोगों का पेट ज़्यादा निकला होता है तो छः सात कर लें। उसके बाद यहाँ पे नब्बे फंदे उठाएंगे। नब्बे फंदे उठाने के बाद फ्रेंड्स पाँच फंदे आप बढ़ाएंगे, टोटल नाइन्टी फाइव फंदे हुआ। नाइन्टी फाइव फंदे बनाने के बाद दस से बारह इंच आप इसकी बुनाई करेंगे। उसके बाद गले और मुड्ढे की कटिंग यानी घटाई एक ही साथ होगी। उसके बाद ये डिज़ाइन आप लोग को मैंने बताया ही है, सब आप समझ रहे हैं। उसके बाद ये सब आप बनाइएगा और ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको बनाना चाहते हैं या तो आप सिंपल भी इसको रख सकते हैं, सिंपल भी बहुत अच्छा लगेगा, या तो आप दो रंग का कोई डिज़ाइन भी बना सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। Thank you.